बाबा का आश्रम ट्रस्ट जिसकी 400 से ज़्यादा शाखाएं थी भारत में ही नहीं कि उनको विदेशों में भी प्रेजेंट थी, वो ट्रस्ट 40 से ज़्यादा स्कूल चलाता था और उस ट्रस्ट की कुल संपत्ति थी 10,000 करोड़, जिसमें 2200 करोड़ रुपए की तो बेनामी संपत्ति थी, यानी कि जो कब्जा की हुई ज़मीन जिस पे कोई कब्जा नहीं कर सकता, सरकारी ज़मीन पे आपने आश्रम बना दिया तो वो बाबा की हो गई। वो 2200 करोड़ रुपए की ज़मीन थी। में से 500 लोगों को करीब 1656 करोड़ रुपए की ब्याज दरों पर बांटे गए थे। उनसे ब्याज वसूलता था बाबा। और बाबा के कई सारे ऐसे म्यूचुअल फंड्स के अंदर, रियल एस्टेट्स के अंदर काफ़ी सारा बहुत सारा पैसा इन्वेस्टमेंट था, जिसके अंदर लाखों करोड़ों रुपए में कमाइयाँ होती थी। आखिर हम इस बाबा के बारे में इस वीडियो में जानने का प्रयास करेंगे। इस वीडियो के अंदर हम इस बाबा के बारे में केस स्टडी लेके आए हैं। उनका नाम है आसाराम बापू। दरअसल आसाराम बापू एक तरह से इतनी फेमस फेमस हुआ करते थे कि उनके बारे में एक तरह से लोगों ने उनको भगवान की तरह पूजना स्टार्ट कर दिया था। यानी कि अगर भगवान भी आ जाए लोगों के सामने तो भगवान को कम तवज्जो देंगे और बाबा को कुछ लोग तो भगवान का ही अवतार बताते थे। आज भी उन्हीं के ऐसे भक्त आज भी प्रेजेंट हैं जो उनको आज भी निर्दोष मानते हैं। इस वीडियो के अंदर हम ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि एक कैसे कोयले का व्यापारी जो पाकिस्तान के सिंध से भाग करके अहमदाबाद में आता है और वहाँ पे उसके पिता कोयला बेचा करते थे, वो धीरे धीरे दो बच्चों का बाप कैसे इतना बड़ा साधु बन जाता है और लोगों के अंदर उसका ये अंधविश्वास किस तरह से काम करता है और इतनी बड़ी संपत्ति अर्जित करके वो बलात्कार के केस में जेल में भी चला जाता है। और हम वीडियो के अंत में इस पॉइंट पे बात करेंगे कि भारत के अंदर ऐसे बाबा जब भी पॉपुलर होते थे और आज भी पॉपुलर होते हैं, तो भारत के अंदर ऐसे बाबा क्यों पॉपुलर हो जाते हैं। इस वीडियो के अंदर let's start the video. Asaram Bapu का पूरा नाम आसुमल त्रिपुलानी हरमलानी था। दरअसल उनका जन्म 1942 में पाकिस्तान के सिंधु प्रांत के अंदर हुआ था। जब 1947 में दोनों देशों का विभाजन हुआ, बंटवारा हुआ, तो उनके पिता पाकिस्तान के सिंध प्रांत से भाग करके गुजरात के अहमदानगर में आकर के सड़ रहे थे। वहीं पे अपने घर की रोजी रोटी चलाने के लिए उनके पिताजी एक व्यवसाय चलाते थे, जिसके अंदर वो कोयले और लकड़ियों का व्यापार करके अपने घर का खर्चा चलाते थे। आसाराम बापू की शादी भी कम उम्र में ही कर दी जाती है। दरअसल रिकॉर्ड के अंदर ये माना जाता है कि उनकी शादी पंद्रह साल की उम्र में ही लक्ष्मी देवी की एक औरत के साथ में हुई थी। उनके दो बच्चे थे, नारायण स्वामी और एक लड़की। पिताजी की मौत के बाद में ये आसाराम बापू अपने घर का जो खानदानी बिजनेस था कोयले और लकड़ी बेचने का, उसको चलाने लगते हैं। लेकिन जीवन में कठिनाइयाँ आती हैं और उनका व्यापार ठप हो जाता है। इस व्यापार से मुक्ति पाने के लिए वो इससे बाहर निकलने के लिए कोई नया रास्ता, पैसा कमाने के लिए कोई नया रास्ता ढूंढने की खोज में निकल जाते हैं। वो वृंदावन में आते हैं घूमने के लिए और वहाँ पे उनको पता चलता है लीला शाहजी आश्रम के बारे में। वो लीला शाहजी के आश्रम में जाते हैं और वहाँ पे 40 दिनों तक गुरु का इंतज़ार करते हैं उनसे मिलने के लिए। उनसे मिल कर के उनको आध्यात्म पे उनका काफ़ी बड़ा ध्यान उसकी तरफ अट्रैक्ट होता है और वो इस संसारिक मोह माया को छोड़ करके एक तरह से पूरी आध्यात्मिक जीवन को जीने लगते हैं। तभी उनको चालीस दिनों बाद वो वहाँ से कई दिनों तक इधर उधर भटकते हैं, संतों से मिलते हैं। उसके बाद में वो गुजरात के अंदर साबरमती नदी के किनारे मोटेरा गांव में उन्होंने एक शांत जगह खोजी और इस जगह पर वो आध्यात्मिक जीवन जीने लगते हैं, यानी ध्यान, योग और इसी में लीन होकर के लोगों को ऐसा लगता है कि कोई सिद्ध बाबा उनके क्षेत्र में आया है और उनकी समस्याओं को हल करने कर सकता है और कई सारे लोगों को इंस्टेंट फ़ायदा भी मिलता है। हम ये भी इस वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में बात करेंगे कि किस तरह से बाबा के यहाँ जाने से लोगों को फ़ायदा भी मिलता है। दरअसल जब लोगों को अपने जो कष्टों का से निवारण मिलता है, मुक्ति मिलती है, तो वो बाबा के अपने एरिया में धीरे धीरे प्रसिद्ध होते चले जाते हैं। प्रसिद्ध होते होते वो मोटेरा के अंदर कुछ वक्त मिल करके वो उनके लिए एक कोठे एक कोठा बनवा देते हैं। कोठा और धीरे धीरे वो आश्रम में पहनने लगता है। और पहले तो कम लोग आते थे, धीरे धीरे लोगों की संख्या भी बढ़ती चली जाती है। और जो मोटेरा गांव के अंदर आश्रम था उसको मोक्ष मोक्ष कुटीर के नाम से जाना जाता है और ये इतना फेमस हो जाता है कि एक आज भी एक बहुत बड़ा आध्यात्मिक केंद्र है। यहीं से आसाराम बापू की शुरुआत होती है। यहीं से जब उनके पास में उनके भक्त लोग उन पर ज़्यादा से ज़्यादा पैसा डोनेट करने लगते हैं, उनके पास में पैसा आने लगता है, तो वो अपने एम्पायर को बड़ा करने लगते हैं, यानी कि अपने आश्रम की और ब्रांचेस को दूसरी जगहों पर खोलने लगते हैं। यानी कि इस जगह पर फेमस थे तो लोगों के मुंह से ये बात तो फैलती है कि उस बाबा ने ठीक कर दिया, उनका इलाज वो सीख ठीक हो गई किसी भी रूप में, तो वो दूसरे राज्यों में भी इतने ही पॉपुलर हो जाते हैं जितने उस राज्य में। Leadership support for World Bank. दरअसल जब बाबा के अंदर कम से कम चार से पाँच लाख लोग किसी भी विधानसभा क्षेत्र के अंदर एक बाबा के पास में आते हैं, एक पार्टिकुलर उसके आश्रम से लोगों का विश्वास जुड़ता चला जाता है। उनको ऐसा लगता है कि बा, बा, बाबा ही भगवान के अवतार हैं और लोग उनको आंख मीच करके अंधविश्वास के रूप में पूजने लगते हैं, पैसा दान दक्षिणा देने लगते हैं। दरअसल जब वो किसी भी एरिया को कोई भी विधायक हुआ तो वो उससे ज़्यादा भी बा, बा, बाबा उनसे भी ज़्यादा पॉपुलर हो जाता है, क्योंकि लोग उनसे रोज़ मिलते हैं, उनके प्रवचन सुनते हैं और उनकी बातों को मानते हैं और अपने दुखों का निवारण को उनके कुछ लोगों को जो उनके दुख हैं, उनके रोग हैं, उनसे मुक्ति भी मिलती है। तो इसलिए ये भेड़ चाल सी चलती चली जाती है और जो उनके फॉलोअर अनुयायी हैं उनकी संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती चली जाती है। इसी का फ़ायदा लेकर के कुछ नेता लोग उनसे मजबूरी में उनसे हाथ मिलाना पड़ता है। मुझे लगता है कि बहुत सारे अधिकतर नेता ये जानते हैं, हर एक बाबा की सच्चाई जानते हैं कि इन्होंने ढोंग फैलाया है, लेकिन नेता भी मजबूर हो जाते हैं जनता के सामने। आप इस वीडियो क्लिप के अंदर देख ही सकते हैं कि उनको जनता के जनार्दन को मान करके, जनता के जिस तरह से झुकाव है, अगर वो बाबा के खिलाफ स्टेटमेंट भी दें, बाबा के खिलाफ कोई भी एक्शन भी लें, तो बाबा के ने लोगों को इस हद तक ब्रेन वॉश कर चुके होते हैं जब तक बाबा उनके पीछे लोग मरने मारने को भी तैयार हो जाते हैं, उनके अनुयायी किसी भी हद तक जा सकते हैं। तो अपनी सरकार को नेक्स्ट टर्म में बचाने के लिए नेताओं को मजबूर होकर के इन बाबाओं से हाथ मिलाना पड़ता है और उनको सिद्धि प्राप्त होती चली जाती है और दिन प्रतिदिन वो प्रसिद्ध होते चले जाते हैं। वहीं पे एक विधायक मिलता है, फिर होम मिनिस्टर आता है, फिर चीफ मिनिस्टर आता है। कई सारी आसाराम बापू के केस में नरेंद्र मोदी, पीएम अटल बिहारी वाजपेयी और कांग्रेस के कई दिग्गज नेता उनके आश्रमों में जो लोगों की भीड़ अनुयायी आते थे उनके बीच में जाकर के उनसे समर्थन मांगा करते थे। दरअसल जब भी बाबा किसी भी नेता पर हाथ रखते हैं तो उसके लिए उन लोग किसी भी नेता से एक पार्टिकुलर मेमोरेंडम साइन करते हैं, यानी कि जिस भी सरकारी ज़मीन पर वो अपना आश्रम बनाएंगे तो उसके लिए वो सरकारी ज़मीन उस उन्हीं की हो जाएगी। इसलिए उनको नेता की ज़रूरत होती है बाबा को, क्योंकि अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए नेता के अप्रूवल उनको चाहिए ही चाहिए। यानी कि जिसकी गैर कानूनी और जिस ज़मीन पर वो कब्जा करती हैं, जिस तरह से अपने एम्पायर को बढ़ाते हैं, इनकम टैक्स की रेट से बचने के लिए, देश के टैक्स सिस्टम से बचने के लिए उनको नेताओं की ज़रूरत पड़ती है। अब नेताओं को एक फ़ायदा ये होता है कि उनको फ्री का वोट बैंक मिल जाता है। इतनी वोट बैंक से वो आसान आसानी से दोबारा चुनाव जीत जाते हैं। इसलिए नेताओं को मजबूर होकर के इन बाबाओं के पास में जाने जाना पड़ता है। लेकिन फिर ये कई सारे बाबा तो आसाराम बापू से भी ज़्यादा आगे निकल जाते हैं, वो खुद ही पॉलिटिकल सिस्टम में आते हैं और खुद ही चुनाव लड़ने लग जाते हैं। लेकिन आसाराम बापू ने ऐसा खुद चुनाव नहीं लड़े। Business sideline on the name of religion. दरअसल जब आसाराम बापू की 2013 में गिरफ्तारी के बाद में उनके आश्रम से दो पत्रिकाएं छपती थी, एक था ऋषि प्रसाद और लोक कल्याण, जिसकी चौदह से चौदह लाख से ज़्यादा कॉपी हर महीने बिका करती थी। यानी कि एक साल के अंदर इसी प्रिंटिंग प्रेस इन दो पत्रिकाओं को बेच करके उनका आश्रम दस करोड़ से ज़्यादा रुपए कमा लेते थे। ऐसे रिलीजन के नाम पर, धर्म के नाम पर ऐसे कई सारे धंधे की करते हैं। बाबा के नाम पर आश्रम ट्रस्ट करता है। ट्रस्ट लोगों के अंदर लोगों को हर प्रोडक्ट देता है। उनके पास में जो अनुयायी आते हैं वो आंख मीच करके महंगे से महंगे प्रोडक्ट उनको बेचते हैं। उनको एक सपना दिखाया जाता है कि बाबा के जो भी बाबा आश्रम के अंदर चीज़ें बनाता है वो शुद्ध हैं, और जो बाद में और जो कंपनियां बनाती हैं, जो भारत देश की कंपनियां बनाती हैं, विदेशों की कंपनियां बनाती हैं, वो अशुद्ध है। उनको इस तरह से ब्रेन वॉश किया जाता है कि आश्रम के अंदर आपको एकदम प्रोडक्ट सेफ मिलेगा और आप जो खाते हैं, जो मटेरियल आप कंज्यूम करते हैं, उसके अंदर जहर भरा हुआ है। आपको दवाइयाँ, घी, टैबलेट, सारे सिस्टम आपको बाबा के आश्रम से ही लेने पड़ते हैं। जब तीन से चार लाख लोग उनके एक एक ही प्रवचन में सुनने के लिए आते हैं तो वहाँ पे करोड़ों लोगों की भीड़ हो जाती है, और जब उसमें से एक लाख भी लोग उनके प्रोडक्ट को खरीदते हैं तो उसमें उनको मोटा मुनाफा होता है। और शुद्धता के नाम पे, अपनी प्योरिटी के नाम पे ये प्रोडक्ट को काफ़ी महंगा बेचते हैं, क्योंकि उनको पता है कि जो लागत मूल्य है उन्होंने लोगों को अंदर इस तरह से अपने प्रोडक्ट को पेश करते हैं, इस तरह से एडवर्टाइजमेंट करते हैं कि हमारा प्रोडक्ट बिल्कुल शुद्ध है, बिल्कुल अच्छा है और इसके अंदर कोई मिलावट नहीं है, इसलिए आपको महंगा तो लेना ही पड़ेगा, लेकिन उसके अंदर भी मिलावट होती है। धन बटोरने का सबसे बड़ा जरिया होता है सत्संग, यानी दो से तीन दिन उनके अनुयायियों के बीच में बाबा रह कर के प्रवचन देते हैं, उन्हीं के अंदर अपनी जीवन को जीते हैं। दरअसल एक भीड़ एक प्रवचन को सुनने के लिए कम से लाखों लोग आते हैं। अब लाखों लोग एक प्रवचन को सुनने दो तीन दिन में उनको प्रोडक्ट बेच बेच करके, उनको अपने सामान बेच बेच करके उनके जो आश्रम ट्रस्ट है वो एक करोड़ रुपया छाप लेता है। यानी कि दो तीन दिन में ही एक करोड़ रुपये तो उनके प्रवचन से ही बना लिए जाते हैं। जहाँ किसी भी एरिया में जाते हैं तो वहाँ की दान दक्षिणा और जो लोगों के अंदर चढ़ावा, भेंट और जो पुरस्कार इनाम आती हैं उनका तो अलग है, एक करोड़ रुपए तो वो अपने प्रोडक्ट बेच के ही कमा लेते थे आसाराम बापू के ट्रस्ट के लोग। दूसरा सबसे बड़ा धन बटोरने का धंधा जो बाबा आसाराम बापू के आश्रम में किया जाता था वो था बड़े एक बड़ी मात्रा पर गुरु पूर्णिमा को मनाया जाना। दरअसल लोगों के अंदर ऐसा कंसेप्ट होता है, जीवन के अंदर भारत के लोग आध्यात्मिक लोग तो हैं, उनको ऐसा लगता है कि जो जिनको वहाँ किसी भी जगह से उनको ज्ञान मिला है तो उनको रिटर्न करना चाहिए, यानी कि जो ज्ञान किसी भी उनको दिया है तो उनको आ, गुरु मान लेते हैं। अब गुरु के लिए वो गुरु पूर्णिमा पे सारे लोगों को आश्रम के अंदर ऐसा बोला जाता था कि गुरु पूर्णिमा के दिन उनके सारे अनुयायी उनके आश्रम में आकर के इकट्ठे होते थे और उनकी मूर्तियों के सामने पैसे चढ़ाते थे। ये कार्यक्रम से लाखों करोड़ों रुपए उनके आश्रम वाले कमाते थे, क्योंकि कोई भी संत आएगा कम से कम मान लीजिए चार से पाँच करोड़ रुपये फॉलोअर माने जाते थे आसाराम बापू के, तो चार पाँच करोड़ लोग आएंगे, दस दस रुपये भी, सौ सौ रुपये भी, दो दो हज़ार रुपये भी, एक एक बड़े बड़े पैसे वाले लोग कितने कितने रुपये चढ़ाते हैं। यानी कि आप नॉर्मल एक वक्त से सौ रुपये भी मान सकते हैं, तो कितना रुपया हो गया, चार अरब। आसाराम बापू ने देश के अलग अलग कोनों में ग्यारह हज़ार से ज़्यादा योग वेदांत समिति खोली थी। उनके अंदर चंदा लिया जाता था, बाबा की ये दिखा करके लोगों से चंदा लिया जाता था कि हम लोगों की सेवा करते हैं, हमने लोगों के लिए हॉस्पिटल खोले, एजुकेशन फ्री में देते हैं, लेकिन एजुकेशन की कॉस्ट काफ़ी महंगी हुआ करती थी। उनको एक जगह से मान लीजिए मैंने चार करोड़ रुपए खर्च किए और चालीस हज़ार रुपये दान कर दिए और जो बचे कुछ रुपये अपने आश्रम में डाल दिए। तो ये इस तरह की मार्केटिंग और एडवर्टाइजमेंट बाबा के दरबार में हुआ करती थी। और सबसे बड़ा जो धंधा होता था वो साल के अंदर कम से कम बीस बैठ करके उनको दावत खिलाई जाती है। अब भंडारे के नाम पर बाबाओं का खर्चा तो काफ़ी बड़ा होता है, लेकिन उसके लिए उगाया जाता है चंदा। सारे लोगों से सौ से डेढ़ सौ करोड़ रुपए एक भंडारी पर चंदा के आ, चंदा के लिए इकट्ठा कर लिए जाते थे आसाराम बापू के आश्रम के द्वारा। और उस आ, लागत मूल्य जो भंडारे के करवाने का खर्चा आता था वो काफ़ी कम हुआ करता था। कोई भी आदिवासियों की ज़मीन हो या कोई सरकारी ज़मीन हो या कोई विपत्ति या या कोई विवाद से जुड़ी हुई ज़मीन हो, उस पर आश्रम बना करके बाबा तुरंत कब्जा कर लेता था। यानी एक जगह पर आ, किसी भी एरिया के अंदर ये जाएंगे पार्टिकुलर रीजन में, वहाँ पे अपना एक आश्रम बनाएंगे बड़ा सा कई बीघों के फील्ड में, और आश्रम के आसपास हॉस्पिटल खोल देंगे, अलग अलग ब्रांच खोल देंगे और सारी ज़मीनों को ये नेताओं की मदद से अपने आश्रम के नाम में करवा लेते थे। क्योंकि पॉलिटिकल सपोर्ट ये लोगों को ये नेताओं से वादा करते थे हम आपको वोट दिलवाएंगे, इसलिए इस ज़मीन को आपको ब्लैक से वाइट करवाना पड़ेगा। तो नेता भी उनको आंख मीच करके इसमें पूरा सहयोग करते हैं, लेकिन कई सारे नेता इससे परेशान आ जाते हैं। ये देख सकते हैं आप।
रजिस्टर्ड क्रिमिनल केसेस, दरअसल आसाराम बापू पर जो भी केस लगाए गए हैं अगर उनकी बात करें तो 2008 में जो बाघेला कजिन से यानी किसी भी दंपत्ति के दो बेटे थे, दो बेटे उनके आश्रम में जो आ, स्कूल चलते थे, वो जो गुरुकुल चलते थे उनके अंदर पढ़ते थे। जो बाघेला ब्रदर्स ने ये बताया था कि उनके बच्चों को पढ़ाने के लिए करीब पंद्रह हज़ार रुपये उन्होंने फीस जमा करी थी और बच्चे पढ़ने जाते थे उनके आश्रम में वहीं रह करके पढ़ते थे। लेकिन फिर उनको एक दिन पता चलता है कि उनके बेटे गायब हो गए, गायब हो गए हैं, मिली मिली नहीं रहे थे। उन्होंने काफ़ी छानबीन करी, चारों तरफ आश्रम में भी सूचना दी, लेकिन आश्रम से कोई जवाब नहीं आया। वो पुलिस प्रशासन के पास में गए तो पुलिस प्र, प्रशासन ने उनकी मदद करने से इनकार कर दिया। जब वो बाबा के आश्रम में पहुंचे, उन्होंने धरना प्रदर्शन किया तो आश्रम के पदाधिकारियों ने उनसे कहा कि वो पीपल के ग्यारह चक्कर लगाएंगे तो उनका बेटा उनको मिल ही जाएगा। दरअसल उन्होंने पीपल के ग्यारह चक्कर लगा भी दिए, लेकिन उनके बेटे उनको नहीं मिले। कुछ दिनों बाद उनको बताए पर एक फ़ोन आता है और बताए पते पर पहुंचने पर उनके बेटों की लाशें मिलती है। इसके लिए वो उसके लिए वो थाने के अंदर जाते हैं, लेकिन थाना कोई भी कार्रवाई करने से मना कर देती है पुलिस, क्योंकि पुलिस जो कंट्रोल में आती है विधायक सांसद उनके कंट्रोल में, और विधायक सांसद खुद बाबाओं से मजबूर हैं, उनकी स्ट्रेटेजी से वो खुद उनको बदनाम करने की कोशिश करते हैं, उनसे परेशान हैं उनके कदमों से। लेकिन बाबाओं का इतना जनता के अंदर विश्वास होता है कि अगर वो बाबा के खिलाफ एक भी शब्द बोलेंगे तो जनता उनके खिलाफ में पूरी अपोजिट हो जाएगी, उनको एक भी वोट नहीं देगी और आगे आने वाले वोटों में वो चुनाव नहीं जीत पाएंगे। ये विधायक सांसदों को डर बना रहता है, क्योंकि जनता जनार्दन जनता जनार्दन का जो आदेश आता है उसको उनको मानना पड़ता है, मजबूर होकर के बाबा के साथ में काम करना पड़ता है। अब बाबा के खिलाफ में कोई एक्शन लेना यानी कि बाबा के अगेंस्ट में जाना, और बाबा के खिलाफ में जाना तो आप समझ सकते हैं पूरी एक जो वोट बैंक है उसको खो देना। केस की जांच करने के लिए गुजरात के हाई कोर्ट ने एक इंक्वायरी बैठाई थी। इस इंक्वायरी के जो डी, जस्टिस डी के ने यह कहा था कि आसाराम बापू और उनका बेटा नारायण साई जो जादू टोना करते हैं लोगों को बहकाने के लिए। अब ये इसमें कितना सच है आप ही वीडियो के कमेंट में बता सकते हैं। इसको रजिस्टर्ड उजागर होने के बाद में पब्लिक में तो जो दबाए हुए विक्टिम थे, जो आ, उनको सताया गया था, वो लोग सामने आने लगते हैं। 2008 में ही मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा से हॉस्टल से दो लड़कों को बेमौत मार दिया जाता है। उनके पेरेंट भी शिकायत करते हैं, लेकिन उनकी शिकायत को नज़रअंदाज किया जाता है, क्योंकि लोगों भावाओं की एक तरह से धारा इतनी महत्वपूर्ण, इतना वो कहते हैं ना, इतना तूफान की लहर होती है, उसमें कोई भी अगर कोई भी गलत आदमी उनके खिलाफ बोलता है तो उसको चुप कर कर दिया जाता है, दबा करके, मार करके, डरा का डरा करके, धमका करके, और कोई भी उनके खिलाफ बोलना नहीं चाहता। दरअसल उनकी इसी वक्त पे उनकी कंप्लेंट आई थी कि जो बाबा के आश्रम में घी और दवाइयाँ बेची जाती हैं उनके अंदर मिलावट भारी मात्रा में की जा रही है और बाबा इनसे लाखों करोड़ों रुपए कमाते हैं, और लेकिन सरकार भी यहाँ तक कोई एक्शन नहीं लेती। 2009 में गुजरात हाईकोर्ट ने यह कहा था करीब सत्तर हज़ार स्क्वायर मीटर से भी ज़्यादा बाबा के आश्रम ने ज़मीन को अवैध कब्जा कर रखा है, लेकिन सरकार कोई एक्शन ले उससे पहले बाबा बाबा नेताओं से मिल जाते हैं और नेताओं से अपील कर करके उस केस को लंबा खींचने में खींच देते हैं। 2012 में निर्भया निर्भया का जो रेप हुआ था उसमें बाबा के ऊट पटांग हरकत वाले बयान आते हैं। उन बयानों को आप देख करके आपको खुद शर्मिंदगी होनी चाहिए। बाबा कहता है कि जो निर्भया के साथ में रेप हुआ है उसमें उसकी भी गलती थी, यानी जो विक्टिम थी उसका भी गलत होता है, जो करने वाले दोषी हैं उनके वही दोषी केवल नहीं हो सकते। अगर वो शांति से काम करती, भगवान का नाम लेती और अपने आप को छुड़ाने की कोशिश करती तो उसके साथ में ऐसा नहीं होता, क्योंकि वो उसका भी मन था, वो भी इस अपराध में लिप्त थी, इसलिए उसके साथ में ऐसा हो गया। बाबा के आसाराम बापू के पापों का गड़ा 2013 में भर जाता है, जब वो एक 16 वर्ष की लड़की को राजस्थान बुलाया जाता है दवा के लिए आश्रम में। आश्रम में दवा के नाम पे उसके हॉस्टल से बुलाया जाता है। उसके पेरेंट्स ने काफ़ी अपना पैसा खर्च करके उसके आश्रम में लड़की वहीं रह करके पढ़ाई पढ़ाई करती थी। उस लड़की को बुलाया जाता है, उसका भाई भी साथ में रहता था, लेकिन भाई को वहीं छोड़ दिया जाता है। उसके पेरेंट्स जब पहुंचते हैं वहाँ आश्रम के अंदर तो बाबा उनसे कहता है कि आप यहीं रोकिए, और पेरेंट को वहीं रोक दिया जाता है और बाबा के वहाँ से 200 कम से कम 20 किलोमीटर दूसरे आश्रम में उस लड़की को ले जाता है। बाबा वहाँ पे उस लड़की के साथ में कुकर्म करता है, ज़बरदस्ती उसका रेप करता है। इस केस में उस उसके पेरेंट्स ने जब दिल्ली पुलिस में उसकी शिकायत की तो दिल्ली पुलिस ने इस केस को जोधपुर पुलिस को ट्रांसफ़र कर दिया। जोधपुर
भगवान मानते हैं, बताते हैं कि और ऐसे ऐसे पुराने जो मतलब अच्छे संत हो गए उनके एग्जाम्पल दे के कि गुरु के लिए ऐसे दृष्टांत देते थे कि गुरु के लिए कुछ भी कर कर मिटो तुम लोग यूं। और ऐसे ऐसे गुरु की ही बातों का मानना वही सर्वे सर्वा है, मतलब भगवान तक डायरेक्ट तुम नहीं पहुंच सकते, मतलब कि मैं ही हूँ भगवान और उस भगवान का रूप लेके मैं आया हूँ, मैं कृष्ण हूँ और तुम लोग गोपियाँ हो। इस तरह से मतलब लोग कि उनसे नज़दीक लाने की कि भाई तू तो कितनी भाग्यशाली है, तेरे से ही बात करते हैं, ऐसे कर करके फिर वो पूरा माइंड वॉश करते हैं लड़कियाँ।
पुलिस जब उसको मध्य प्रदेश से काफ़ी मध्य प्रदेश इंदौर के अंदर से बाबा को काफ़ी प्रयासों के बाद में, क्योंकि बाबा को जब भी कोई भी केस चलता है तो बाबा पब्लिक को आगे कर देते हैं और पीछे छप जाते हैं और इंटरव्यू देने के लिए पहले ऐसी ऐसी बहकी बहकी बातें करते हैं और अपने मोह माया के रूप में अपने को इस तरह से भगवान के रूप में प्रस्तुत करते हैं कि उनके खिलाफ में सारी साजिश की जा रही है, उनको फंसाने की कोशिश की जा रही है और ये बुरी शक्तियाँ हैं और बुरी शक्तियाँ उन पर हमला कर रही हैं। इस तरह से लोगों का ब्रेन वॉश वो कर देते हैं और लोग मरने मारने के लिए भी तैयार हो जाते हैं। जब भी कोई पुलिस उनके बाबा के बारे में इंक्वायरी करने जाती है तो बाबा पब्लिक को ही छोड़ देते हैं और पुलिस को भी वहाँ से अपनी जान बचा करके भागना पड़ता है। ऐसा ही इंदौर के अंदर हुआ था। कई दिनों की काफ़ी मशक्क़त के बाद में बाबा को गिरफ्तार कर लिया जाता है। फिर दो की घटना के बाद में उस रेप केस में बाबा को गिरफ्तार करने के बाद में उसकी इंक्वायरियाँ चलती हैं और एक से एक दबे हुए केस जो बाबा ने जिन कुकर्मों को अंजाम दिया था वो वो उनसे दबाए हुए जो विक्टिम थे, जो आरोपी थी, जो जिनको सताया गया था, वो सामने आने लगते हैं और अपने बलात्कारों के बारे में, दुष् बाबा के दुष्कर्मों के बारे में बताने लगते हैं। 2013 की इस आरोपी को आप देख सकते हैं, जो पूछा गया कि उसने ऐसा कदम बाबा के साथ में क्यों उठाया। इन लोग, इन लड़कियों को या उनको भक्तों को ऐसे ट्रेन किया जाता है, डेली डेली उनको धीमी धीमी डोज दे करके कि बाबा ही भगवान है। यानी उनको ये बताया जाता था कि आप गोपियाँ हैं और भगवान बाबा के बाबा भगवान के रूप हैं और आपको चुना है, आप भाग्यशाली हैं, बाबा आपसे पर्सनली बात करना चाहते हैं और आप कितने भाग्यशाली हैं इस दुनिया में। कोई लोग बिरले ही होते हैं जो बाबा से मिल पाते हैं और उनको इस बात में सजा कर फंसा करके उनको मार दिया जाता है, उनको गलत आ, उनके साथ में गलत काम किए जाते हैं। अगर इस सच्चाई के खिलाफ में अगर पढ़े लिखे लोग नहीं बोलेंगे तो कौन बोलेगा। आसाराम बापू के बेटे नारायण साई, साईं और उनके आश्रम के कई सारे महंतों और बाबाओं को रेपिस्ट के रूप में पकड़ा जाता है, बलात्कारी के आरोप में वो भी जेल की सज़ा उनके साथ में काट रहे हैं। दरअसल आसाराम बापू के केस को अब छोड़िए, आप पता ही चल गया होगा। लेकिन अब हम इस वीडियो के अंदर ये समझने की कोशिश करें, भारत जैसे देश में इतने पॉपुलर क्यों हो जाते हैं। आसाराम बापू को ही छोड़ करके कई सारे ऐसे बाबा आए, उनके नाम आप गूगल पर डाल सकते हैं, उनको ऐसे अपराधों में गिरफ्तार किया गया, दिल्ली के अंदर से, पंजाब के अंदर से कई सारे बाबाओं को गिरफ्तार किया गया, उनके लाखों हजारों करोड़ों की संपत्ति उनको जब्त कर लिया गया और वो धर्म के नाम पर धंधा चला रहे थे और लोगों को बलात्कार कर रहे थे और कई लड़कियों का उन्होंने रेप भी किया था। और ऐसा आज भी होने लग रहा है, लेकिन वो सत्ता के सपोर्ट थे, आज भी छिपे बैठे हैं। उनके नाम मैं आपको बता नहीं सकता क्योंकि अभी भी कोई एक्शन उनके खिलाफ में लिया नहीं गया है। जिस दिन एक्शन लिया जाएगा तो उनकी भी पोल खुलने वाली है। Lack of education among Indian people. दरअसल जो भारत की जनसंख्या है वो काफ़ी बड़ी जनसंख्या है पूरे विश्व के अंदर, और हमने अपने जो साक्षरता दर थी, लिटरेसी रेट को, उसको खींच करके अस्सी परसेंट पर पहुंचा दिया। लेकिन आप सोच सकते हैं कि हमने आ, आदमी लिटरेसी रेट को किसी को हम पढ़ा लिखा जब मानते हैं वो एक भाषा को पढ़ लेता है। क्या भाषा के पढ़ने लिखने से व्यक्ति के अंदर वो गुण डेवलप हो जाते हैं, वो सोचने की क्षमता और वो वो ऐसे निर्णय ले सकें सही और गलत के बारे में ये पहचान कर सकें क्या गलत है क्या सही है, और ये जान करके एक अच्छा निर्णय ले सकें। तो इसके लिए उनके माइंड पर काम करना होगा, उनको बताना होगा। जैसे किसी भी व्यक्ति को देख करके हम यूँ पहचान जाते हैं कि ये व्यक्ति चोर है, ये ईमानदार व्यक्ति हो, हो सकता है। ऐसे ही बाबाओं को हम आ, हर एक बाबा चोर नहीं है। ये मार्केट में आप देखिए बाबाओं को बदनाम करने की कोशिश भी की जाती है, लेकिन हर एक ऐसे भी बाबा है जो उनके नाम पे इतनी बड़ी पूरा ब्रह्मांड टिका हुआ है, धार्मिक बाबा हैं, उनके वो एक वक्त उनको पैसे से क्या मतलब है, जब वो पूरे संसार से संन्यास ही ले चुके हैं तो उनको धन माया संपत्ति से क्या मतलब है। और वो लोगों की निरंतर सेवाएं करते हैं और उनसे लोगों को आ, वो सच्चाई के साथ में और उनके काफ़ी तरक्की हो रही है। लेकिन ऐसे बाबा कम हैं, वो कम पॉपुलर हो पाते हैं जनता के अंदर, क्योंकि जनता के अंदर चटक धमक वाले बाबा ज़्यादा पॉपुलर होते हैं।
पैसे वाले लोग मानिए और गरीब लोग, ये गैप बहुत ज़्यादा है। गरीबी और अमीरी का फासला बहुत ज़्यादा है। कुछ लोग इतने परेशान हो जाते हैं जीवन के अंदर, उनको कई सारे रोग हैं और वो लगातार हॉस्पिटल से दवाइयाँ लेने लग रहे हैं और दवाइयाँ के नाम पर उनको कोई भी हॉस्पिटल वाले भी लूटने लग रहे हैं। बार बार उनको हॉस्पिटल्स के अंदर बुलाते हैं और चेकअप के नाम पर, कभी एक्सरे के नाम पर उनसे पैसे ठगते हैं। उनको फ़ायदा भी नहीं मिलता, दस दस साल से दवाइयाँ खा रहे हैं, लेकिन उनके साइकोलॉजिकल ब्रेन पे दरअसल हमको ये समझना होगा कि बाबा के दरबार में जाते हैं तो उनको कुछ फ़ायदा तो मिलता है, एक राहत की सांस मिलती है, इसलिए लोग उनको आंख मीच करके फॉलो करने लगते हैं। दरअसल अगर हम ये बात करें तो कोई भी बीमारी को सही इलाज बाबा के दरबार में क्यों मिलता है, तो बाबा के दरबार में वो अब हमारे माइंड के दो हिस्से होते हैं, एक सबकॉन्शियस माइंड और एक होता है कॉन्शियस माइंड। तो कॉन्शियस माइंड से हम जो भी हमारे पूरी बॉडी चलती है उसको हम तुरंत निर्णय लेते हैं, तुरंत वो कॉन्शियस माइंड है। और जो अवचेतन मन है सबकॉन्शियस माइंड, उसके अंदर जो भी बातें डीपली बैठ जाती हैं पूरी बॉडी को वही रन करता है। अब कोई भी, अब आप ये सोचिए हमारे शरीर एक मशीन के रूप में है, तो हमारे सारे पुर्जे को ये ब्रेन चला रहा है सबकॉन्शियस माइंड, तो इसका एक भी पुर्जा खराब होता है तो पूरे शरीर को, पूरी मशीन को जो रन कर सकता है तो उसको ठीक करने की भी सामर्थ्य है। लेकिन हमारे अंदर इतनी आत्मशक्ति और आत्मविश्वास नहीं रहता कि हम खुद अपने आप से सही भी हो सकते हैं। तो वो आत्मविश्वास जगाने के लिए बाबा इसका काम करते हैं। लोगों के अंदर वो आत्मविश्वास आ जाता है कि हाँ मैं ठीक हो गया, तो इसी से उनका काम करता है और सबकॉन्शियस माइंड इस पर काम करता है और उनको काफ़ी सारे फ़ायदे भी मिलते हैं। दरअसल इसी चीज़ को आ, तीसरा सबसे पॉइंट हो सकता है लैक ऑफ रेगुलेटरी ओवरसाइट। दरअसल गवर्नमेंट हमारी न सेंट्रल गवर्नमेंट न स्टेट लेवल पर कोई भी गवर्नमेंट की ऐसी एजेंसी, ऑफिशियल एजेंसी और डिपार्टमेंट नहीं है जो ऐसी इलीगल एक्टिविटीज में अपनी नज़र रख सके। को लूट से बचाने के लिए उनको ऐसे स्टेप उठाने चाहिए, लोगों को अवेयर करना चाहिए और हर एक बाबा को उस डिपार्टमेंट में जाकर के रजिस्टर करना चाहिए और अपनी जितनी भी शक्तियाँ हैं, आप चाहे कोई भी शक्ति मान लीजिए, किससे वो पूरी जानकारी गवर्नमेंट के साथ में रहनी चाहिए। और बाबाओं को अपने साथ में संपत्ति और समाज सेवा का जो टैग लगा करके बिजनेस करते हैं उसको लोग और प्रतिबंध लगा ले लगा देना चाहिए, बैन लगा देना चाहिए, क्योंकि सेवा सेवा करने वाले कई सारे ऐसे ग्रस्त जीवन वाले में लोग हैं, वो समाज की तुरंत सेवा करने लग रहे हैं, हॉस्पिटल चला रहे हैं और वो स्कूल चला रहे हैं। तो फिर आप बाबा हैं तो आप केवल लोगों की समस्याएं सुनिए, पैसे से आपको कोई मतलब नहीं है, आप बिजनेस नहीं कर सकते। बिजनेस लाइन में उनकी जितनी भी संपत्ति आएगी उसमें गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के लोग आएंगे, वही उनके बिजनेस को रेगुलेट करेंगे, अगर बाबा ये भी करना चाहता है। आप क्या सोचते हैं? अगर ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, मेरे पास में कंटेंट तो बहुत है, लेकिन आप इस वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। बाकी आप क्या सोच सकते सोचते हैं आसाराम बापू के बारे में और ऐसे बाबाओं के बारे में, हमको कमेंट सेक्शन में तो बता ही सकते हैं।